Hello everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं भरत सैनी और आज के इस वीडियो में हम हमारे राज्यसभा टीवी विशेष समराइजेशन सीरीज को कंटिन्यू करते हुए डिस्कस करेंगे असम समझौते के बारे में, जो कि 1985 में हुआ था, और जानेंगे कि असम समझौते के अंदर क्या-क्या बातें रखी गई थी और क्या वो अब तक पूरी हो सकी हैं। असम में बांग्लादेशी घुसपैठियों का मामला एक बार फिर से सिर उठाने लगा है। ये मामला दरअसल देश भर में हमेशा से एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा रहा है और वर्तमान में भी है। असम और पश्चिम बंगाल में अवैध रूप से रह रहे बांग्लादेशियों का मुद्दा काफ़ी संवेदनशील है। आमतौर पर तमाम गैर असमी आबादी को बांग्लादेशी कह दिया जाता है, परंतु उनमें कई भारतीय नागरिक भी है। इसीलिए सरकार द्वारा और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया कि NRC का पहला ड्राफ्ट जारी किया जाए, और NRC का पहला ड्राफ्ट जारी करने के बाद ये सवाल उठ रहे हैं कि जिन लोगों का नाम NRC के final draft में नहीं आया है उनका क्या होगा। तो NRC को समझने से पहले हमको असम समझौते के बारे में समझना होगा, जो कि 1985 में हुआ था। तो आज की इस वीडियो में हम असम समझौते के बारे में डिस्कस करेंगे। बट बिफोर we begin, मैं आपको बता दूं कि हमारे कुछ पेड ग्रुप है जहां पे आप पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं। वहां पे आपको सभी वीडियोज़ के पीडीएफ, वॉइस मैसेजेस और स्पेशल पीडीएफ मिलेंगे। And for more information you can contact here. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार के मुद्दे इस वक्त असम में हैं और वो हमारे इस पॉइंट से किस प्रकार रिलेट करेंगे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे असम समझौते के बारे में, क्योंकि अगर हम national register of citizens NRC को अगर समझना चाहते हैं तो हमें पहले एन असम समझौते को समझना होगा और उसके बाद देखेंगे किस प्रकार असम में बोडोलैंड नामक एक अलग राज्य की मांग उठ रही है। ये तीनों ही मुद्दे असम से जुड़े हुए हैं और हमारी आंसर राइटिंग और upsc के प्रीलिम्स में आराम से कहीं से कहीं क्वेश्चन इनसे पिकअप हो सकता है, इसलिए हमें इन तीनों टॉपिक्स को अच्छे से कवर करना है। तो आज की इस वीडियो में हम असम समझौते के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले असम समझौते के एक बैकग्राउंड को समझ लेते हैं कि असम समझौता हुआ क्यों था, ऐसी कौन-कौन सी परिस्थितियां बन गई थी असम में कि असम समझौते जैसी कंडीशन वहाँ पे अपीयर हुई। देखिए, असम में बहुत पहले से ही बाहरी बनाम असमिया, मतलब जो लोग असम के रहने वाले हैं वो और जो लोग असम के नहीं रहने वाले हैं वो लोग, उन दोनों के बीच का जो मुद्दा था वो बहुत पहले से चल रहा है। और 50 के दशक में बाहरी लोगों का असम में, असम में आना एक राजनीतिक मुद्दा बन चुका था। वहाँ पे उन लोगों को ये लग रहा था कि असम अपनी खुद की आइडेंटिटी खो के उन लोगों को एंट्री दे रहा है। अगर ज़्यादा लोग वहाँ पे असम में घुस रहे हैं तो उनके रिसोर्सेज पे दिक्कत होगी और रिसोर्सेज जब ख़त्म होंगे तब असम के लोग जो डिज़र्व करते हैं उनको वो नहीं मिल पाएगा। इसलिए ये एक राजनीतिक मुद्दा बना लिया गया था 50 के दशक के बाद में ही।
और जब अंग्रेज हमारे देश में थे उसी वक्त बिहार और बंगाल से चाय के बगान जो कि आसाम में बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में है, वहाँ पे बिहार और बंगाल से मजदूरों को बुलाया जाता था और जो ज़मीनें खाली होती थी वहाँ पे अंग्रेज़ों द्वारा उनको प्रोत्साहित किया जाता था कि आप यहाँ पे खेती कीजिए। फिर वो लोग एक टाइम के साथ वहाँ पे खेती करते रहे और वो जब टाइम आगे बढ़ा तो वो लोग वहाँ के रेजिडेंट बन के रह गए और असम के अंदर जो पॉपुलेशन है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंक्रीज होती गई बाहरी लोगों की और उन्होंने अपनी पर्सनल आइडेंटिटी को खोना शुरू कर दिया। उसके बाद उन्होंने असम बनाम बाहरी लोगों को एक राजनीतिक मुद्दा बनाया और उसके बाद उन्होंने एक असम समझौता जैसी कंडीशन 1985 में क्रिएट की। अब बात करते हैं जब हमारा देश अलग हुआ, अर्थात जब भारत का विभाजन हुआ पाकिस्तान के साथ, जब हम आज़ाद हुए 1947 में, तो उस वक्त पाकिस्तान के दो हिस्से हुए, एक पश्चिमी पाकिस्तान, एक पूर्वी पाकिस्तान। और पूर्वी पाकिस्तान जो आज का बांग्लादेश है, वहाँ पे क्या था कि पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा और असम, इन तीनों स्टेट की वहाँ पे बाउंड्री बांग्लादेश और आप कह सकते हैं पूर्वी पाकिस्तान के साथ थी। तो वहाँ से जो माइग्रेशन था वो हो रहा था कंटिन्यूसली हमारे पश्चिम बंगाल में और त्रिपुरा और असम में। तो वहाँ पे ये हो रहा था कि हम हमारी आइडेंटिटी खो रहे हैं, हमें हमारी आइडेंटिटी बचानी है, तो उसके लिए हमें कुछ करना होगा। धीरे धीरे आवाज़ उठने लगी और फाइनली कुछ संगठन बने जिन्होंने एक बहुत ही कठिन संघर्ष किया असम की पहचान और असम की संस्कृति बचाने के लिए। जैसे कि कुछ संगठन वहाँ पे थे ए ए एस यू और A A G S P. A A S U it means all Assam students union और A A G S P it means all Assam Gana Sangram Parishad. इन संगठनों ने वहाँ पे आक्रामक आंदोलन शुरू किया और फाइनली 1985 में तत्कालीन सरकार और प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी जी के साथ उन्होंने एक असम समझौता किया। अब बात करते हैं कि असम समझौते की टाइमलाइन इनिशियली कहाँ से स्टार्ट हुई थी। देखिए 1971 में पूर्वी पाकिस्तान टूट के बांग्लादेश बना था, क्योंकि पूर्वी पाकिस्तान में बांग्लादेश में जो मुसलमान थे उन पे पाकिस्तान की सेना ने बहुत ही ज़्यादा हिंसक कार्रवाई की और हिंसक कार्रवाई करने के बाद भारत के सपोर्ट से पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बना। और जब पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बना तो उससे पहले 10 लाख लोग करीब असम में आ चुके थे और असम में आने के बाद असम के लोगों ने ये सोचा कि इन लोगों को एटलीस्ट यहाँ की नागरिकता न मिल पाए। और जब भारत ने पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश में बदल दिया उसके बाद अधिकतर लोग असम से वापस माइग्रेट कर गए अपने ओरिजिनल जगह पे, परंतु अप्रोक्सीमेटली एक लाख लोग के आसपास फिर भी असम में रह गए। उससे हुआ क्या कि जो जो पॉपुलेशन बैलेंस था वो बिगड़ना शुरू हो गया, क्योंकि वो पॉपुलेशन वहाँ की नहीं थी और जब रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड अमाउंट होती है और वो रिसोर्सेज आपकी पॉपुलेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, क्योंकि जितने रिसोर्सेज आपके पास होंगे उतनी ही आपकी पॉपुलेशन की वेलफेयर होगी। इसलिए आपके रिसोर्सेज को आपकी खुद की पॉपुलेशन यूज़ नहीं कर पा रही है, जबकि दूसरे स्टेट या दूसरे देश से आई हुई पॉपुलेशन वहाँ पे यूज़ कर रही है। तो इस प्रकार के मुद्दे ए ए एस यू और ए ए जी एस पी के थ्रू उठाए गए और 1978 में इन्होंने तीव्र रूप ले लिया। और 1978 से 1983 तक, जब 1983 में असम में विधानसभा चुनाव होने थे, उस वक्त उन्होंने विधानसभा चुनाव का बहिष्कार किया और मांग की कि हमें पहले इन असम के जो ये मुद्दा है इसका हमें हल चाहिए, इन घुसपैठियों को पहले बाहर निकाला जाए। परंतु ये सरकार के द्वारा 1983 में नहीं माना गया और वहाँ के लोगों द्वारा 1983 में जो विधानसभा चुनाव थे उनका बहिष्कार किया गया। उसके बाद हम आते हैं 1984 पे। 1984 में हुआ क्या कि जब आंदोलन उग्र हो चुका था, आंदोलन उग्र होने के बाद उस वक्त वहाँ पे जो आम चुनाव हमारे होते हैं, संसदीय चुनाव, वहाँ पे 14 संसदीय सीटें थी, वहाँ पे इलेक्शन नहीं करवाने दिए गए, आराम से इलेक्शन नहीं हो पाए। इसलिए उसके बाद जब आंदोलन उग्र हो गया तो 1985 में फाइनली राजीव गांधी जी को ए ए एस यू और ए ए जी एस पी के नेताओं के साथ बैठ के असम समझौते को सामने लेके आना पड़ा और इस आंदोलन को रोका गया। तो अब हमने असम आंदोलन, असम जो समझौता समझौता हुआ था उसका जो बैकग्राउंड था उसको हमने कंप्लीटली समझ लिया है कि किस प्रकार 1971 से मांग उठने लगी, क्योंकि पूरी पाकिस्तान से बांग्लादेश बना था। 1978 के आसपास ए ए एस यू और ए ए जी एस पी अस्तित्व में आते हैं और इस मांग को तीव्र करते हैं और ए, ये जो मांग तीव्र हो जाती है उसके बाद जब 83 के जो इलेक्शन होते हैं, विधानसभा इलेक्शन, उनका बहिष्कार किया जाता है। 84 में आम इलेक्शंस भी वहाँ नहीं करने दिए जाते हैं और फाइनली 85 में असम समझौता सामने आता है। तो ये बैकग्राउंड अब आपको क्लियर हो गया होगा कि असम समझौता आया क्यों। अब आगे बात करते हैं कि असम समझौता आया तो उसमें था क्या। असम समझौते के अंदर लिखा गया था कि 25 मार्च 1971 से पहले जो भी लोग असम में आए थे हम उनको ही असम का या फिर भारत का नागरिक मान सकेंगे। इसके अलावा उसके बाद जो भी 1971 के बाद जो असम में आए हैं उनको भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा, चाहे वो हिंदू हो या चाहे वो मुसलमान हो या चाहे वो किसी भी धर्म का हो। इसलिए 1951 से लेकर 1961 के बीच के जो लोग थे उनको तो पूर्ण नागरिकता दी गई और मतदान का अधिकार भी दिया गया, परंतु जो 61 से लेकर 71 के थे, 71 के बीच जो भारत आए थे उनको नागरिकता तो दी गई परंतु उनको मतदान का अधिकार नहीं दिया गया।
अब बात ये आ गई कि चलो ठीक है, 71 तक जो भारत में एंट्री कर गए थे उनको हम भारत की नागरिकता दे देंगे, परंतु हमें पता कैसे चलेगा कि जो 71 के पहले कौन आया और 71 के बाद कौन आया। तो इसका हल निकालने के लिए फाइनली एक सामने एक रजिस्टर आता है, NRC, national register of citizen. वैसे तो ये पूरा देश का होता है, परंतु अभी तक ये सिर्फ असम के द्वारा ही बनाया गया है, क्योंकि जो मेन मुद्दा है वो असम में ही है। अब बात करते हैं NRC उस वक्त सामने लाई गई, परंतु अभी तक बन नहीं पाई क्योंकि आगे से आगे डिले होती गई। अब NRC के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, परंतु यहाँ पे कुछ डिस्कस कर लेते हैं कि जब AASU और AAGSP पावर में आ जाते हैं 1985 में, विधानसभा के चुनाव दोबारा करवाए जाते हैं, तो जो मेजोरिटी होती है वो मिलती है AAGSP को, परंतु जो प्रधान जो मुख्यमंत्री वहाँ पे बनाए जाते हैं वो AASU के अध्यक्ष प्रफुल्ल कुमार महंत असम के मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं। और ये वहाँ पे बात रखी जाती है सरकार के सामने कि असम को एक आर्थिक विकास के लिए स्पेशल पैकेज दिया जाएगा और जो लोग असम की भाषा बोलते हैं और जो असम की संस्कृति को मानते हैं उनके सामाजिक और भाषाई पहचान बनाए रखने के लिए सरकार कोई विशेष कानून और प्रशासनिक उपाय करेगी। और इसके लिए फाइनली सरकार ने NRC का एक ड्राफ्ट तैयार किया। वो अब ड्राफ्ट तैयार अब हो रहा है, लेकिन NRC का एक प्रस्ताव उस वक्त रखा गया था। तो फाइनली हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया कि असम समझौता क्यों आया, क्योंकि उसका हमने बैकग्राउंड डिस्कस कर लिया। उसके बाद जब आया तो उसका फाइनली सॉल्यूशन था कि हमें एक NRC जैसा ड्राफ्ट तैयार करना होगा, जिससे कि जो लोग भारतीय नहीं हैं, बांग्लादेशी है या फिर किसी भी दूसरे देश से हमारे देश में माइग्रेशन करके आए हैं, उनको हम बाहर निकाल सकें। तो ये फाइनली बात हुई NRC के बारे में। और NRC के बारे में इन डेप्थ एनालिसिस जो rstv विशेष पे आया हुआ है उसका एनालिसिस हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। And thank you for watching our video. Please like, share and subscribe our channel. Bye bye.